नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स आज हम यहाँ पर देखने वाले हैं बीए पार्ट थर्ड के हिस्ट्री के फर्स्ट पेपर के एमसीक्यू, ठीक है, एमसीक्यू क्वेश्चन यहाँ पर देखने वाले हैं और ये दो पार्ट में आपको मिलने वाले हैं यहाँ पर, ठीक है। पार्ट फर्स्ट में आपके लिए देखने को मिलेगा फर्स्ट यूनिट तथा सेकंड यूनिट, ठीक है, और पार्ट आपके लिए सेकंड में आपके लिए मिल जाता है थर्ड यूनिट देखने को मिलेगी और आपको फोर यूनिट देखने को मिलेगी। दो भागों में आपके लिए यह वीडियो मिलने वाली, मतलब यह बीए पार्ट थर्ड का हिस्ट्री का फर्स्ट पेपर मिलने वाला है, ठीक है। तो पार्ट फर्स्ट की शुरुआत करते हैं, फटाफट देखते हैं, आगे की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, तो भाई थोड़ा बड़े बड़ा करते हैं इसके लिए, ठीक है, थोड़ा सा रुकिएगा, बिल्कुल। तो बढ़ते हैं भाई क्वेश्चनों की ओर। तो यहाँ पर यूनिट फर्स्ट को हम देखते हैं फटाफट क्वेश्चनों के लिए, ठीक है, और बात करते हैं जिन लोगों को इसकी PDF डाउनलोड करना है, नोट्स डाउनलोड करना है, ठीक है, तो आप टेलीग्राम पर जाके सारे के सारे बीए के, Bsc के, B.Com के सभी के नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन की। ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ अंग्रेज व्यापारियों को भारत के साथ व्यापार करने का अधिकार कब दिया गया था, यह आपको बताना है। आपके सामने है इकतीस दिसंबर सोलह सौ तथा एक जनवरी सोलह सौ, तीस नवंबर सोलह सौ और उनतीस दिसंबर सोलह सौ। तो राइट आंसर आपका कौन सा रहने वाला है, इकतीस दिसंबर सोलह सौ ईस्वी, ठीक है। ईस्ट इंडिया कंपनी भारत कब आई थी, सोलह सौ ईस्वी में आई थी। मगर जब व्यापारियों ने भारत के साथ, यहाँ देखो, भारत के साथ व्यापार करने का अधिकार कब दिया गया था, किसने दिया था, ये भी पूछ सकता है। तो किसने दिया था भाई, जहांगीर ने दिया था। किसने, जहांगीर ने दिया था, जो किनके पुत्र थे, अकबर के पुत्र थे। इकतीस दिसंबर आपको याद रखना है सोलह सौ ईस्वी में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेकंड को देखना है, आर्य समाज की स्थापना कब और किसने की। तो आर्य समाज की स्थापना किसने की थी, दयानंद सरस्वती ने, ए ओ ह्यूम ने, या फिर आ, स्वामी विवेकानंद, स्वामी राम रामदेव ने, या फिर बताया स्वामी दयानंद ने। तो राइट आंसर आपका कौन सा रहने वाला है, अठारह सौ पिचासी में ए ओ ह्यूम ने कांग्रेस की स्थापना की थी और यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा अठारह सौ पचहत्तर में स्वामी दयानंद सरस्वती ने इसकी आर्य समाज की स्थापना की थी। Right answer option number A, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड कह रहा है इंडियन एसोसिएशन की स्थापना कब और किसने की। इंडियन एसोसिएशन की स्थापना कब और किसने की थी, ये आपको बताना है। सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने अठारह सौ छिहत्तर में, ए ओ ह्यूम ने अठारह सौ सतहत्तर में, बंकिम चंद्र चटर्जी ने अठारह सौ छिहत्तर में, या फिर सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने अठारह सौ पिचासी में। तो राइट आंसर आपका रहने वाला है सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने अठारह सौ छिहत्तर में इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की थी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। यहाँ पर कह रहा है वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट, जो वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट आया था किसके शासनकाल में पारित किया गया था, ये आपको बताना है, ठीक है। किसके शासनकाल में पारित किया गया था यह आपको बताना है। राइट आंसर आपका कौन सा रहने वाला है, फटाफट इसका आंसर दीजिएगा।
बिल्कुल, तो फटाफट भी इसका आंसर देना है, लॉर्ड रिपिन ने या फिर लॉर्ड डफरिन ने या फिर लॉर्ड लिटन ने या फिर आपका हो जाता है लॉर्ड मैकाले ने। तो राइट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल थोड़ा सा रुकिएगा, ठीक है। तो राइट आंसर आपका कौन सा रहने वाला है? यहां पर हो जाएगा लॉर्ड लिटन ने, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है क्वेश्चन नंबर फाइव, प्लासी का युद्ध कब हुआ? प्लासी का युद्ध कब हुआ था ये आपको बताना है, ठीक है। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा भाई? सत्रह सौ छप्पन या सत्रह सौ सत्तावन, सत्रह सौ अट्ठावन या फिर हो जाता है सत्रह सौ उनसठ। तो राइट आंसर कौन सा जाएगा? सत्रह सौ सत्तावन में यह युद्ध हुआ था, प्लासी का युद्ध। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, बक्सर का युद्ध कब हुआ? बक्सर का युद्ध कब हुआ था यह आपको बताना है। सत्रह सौ चौसठ, सत्रह सौ पैंसठ, सत्रह सौ छियासठ या फिर सत्रह सौ सड़सठ। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा भाई? बक्सर का युद्ध हुआ था सत्रह सौ चौसठ में। Right answer option number A. आगे बढ़ते हैं, कॉर्नवालिस ने बंदोबस्त कैसा आरंभ किया था? जो लॉर्ड कॉर्नवालिस था उसने जो बंदोबस्त किया था वो कैसा प्रारंभ किया था ये आपको बताना है। स्थायी बंदोबस्त था, अस्थायी बंदोबस्त था, उपयुक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर आपका कौन सा रहने वाला है? ऑप्शन नंबर बी, कौन सा? अस्थायी बंदोबस्त लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा किया गया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है बंगाल में कंपनी का पहला गवर्नर जनरल कौन था? बंगाल में, ध्यान रखना, बंगाल में जो कंपनी थी उसका पहला उसका पहला गवर्नर जनरल कौन था ये आपको बताना है। वॉरेन हेस्टिंग, क्लाइव, वेलेजली, उपयुक्त इसमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर कौन सा आएगा? वॉरेन हेस्टिंग था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कंपनी ने मुगल साम्राज्य से बंगाल से व्यापार करने का अपना एकाधिकार प्राप्त किया, उस सब आ, उससे सर्वाधिक लाभ किसको मिला था ये आपको बताना है। जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसने मुगल सम्राट सॉरी कंपनी ने मुगल सम्राट के बंगाल से व्यापार करने का अपना एकाधिकार प्राप्त किया। किसने? ईस्ट इंडिया कंपनी की यहाँ पर बात हो रही है। कह रहा है उससे सर्वाधिक लाभ किसको मिला था ये आपको बताना है। कंपनी से भारतीय कर्मचारियों को या फिर कंपनी से कांग्रेस कर्मचारियों को, उपयुक्त दोनों को या फिर उपयुक्त से कोई नहीं। तो राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? देखो यहाँ पर कौन है, ईस्ट इंडिया कंपनी की बात हो रही है। यह लाभ किसको सोचेगी भाई? अंग्रेज के कर्मचारियों को ही लाभ सोचेगी, ठीक है। तो राइट आंसर कौन सा आएगा? ऑप्शन नंबर बी, मतलब कंपनी के अंग्रेज कर्मचारियों को ही इससे लाभ होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्योंकि वह अपने लोगों को ही ज्यादा सोचते थे। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, यहाँ पर कह रहा है भारत में कंपनी की व्यापारिक गतिविधियों को कब पूर्णतः समाप्त कर दिया गया था ये आपको बताना है।
जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसकी व्यापारिक गतिविधियों को कब पूर्णतया समाप्त कर दिया गया था? ये कब किया गया था ये आपको बताना है। 1833, 1834, 1835 या फिर 1836। तो ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापार को पूर्णतया समाप्त किया गया था 1833 में। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे कह रहा है पिंडारी युद्ध किस गवर्नर जनरल के समय हुआ? जो पिंडारी युद्ध हुआ था वह किस गवर्नर जनरल के समय हुआ था? लॉर्ड हेस्टिंग के समय, लॉर्ड बेंटिंक के समय, क्लाइव के समय या फिर वेलेजली के समय। तो राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है, फटाफट आपको आंसर देना है। तो जिन लोगों का आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर का लॉर्ड हेस्टिंग के समय, बिल्कुल राइट आंसर आपका आ रहा है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, कह रहा है भारत में शिक्षा का माध्यम किसी आ, किसी भारतीय भाषा को ना बनाकर अंग्रेजी को बनाने का श्रेय किसको जाता है, ये आपको बताना है। किसको जाता है यह आपको बताना है। तो राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? भारत में शिक्षा का माध्यम भारतीय भाषा को ना बनाकर किसको बनाया भाई? अंग्रेजी को बनाने का श्रेय किसे जाता है, यह आपको बताना है। हेस्टिंग को, क्लाइव को, मैकाले को, इनमें से कोई नहीं। तो यह जाता है ऑप्शन नंबर गा, मैकाले को। ठीक है, भाषा हिंदी को ना मानकर अंग्रेजी बनाई किसने? लॉर्ड मैकाले ने। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल राइट रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, यहाँ पे कह रहा है राजा राममोहन राय अंग्रेजी शिक्षा का प्रबल समर्थक था, इस संबंध में उसने किसके साथ सहयोग किया था? राजा राम मोहन राय जो थे वो भी किसके समर्थक थे? भाई अंग्रेजी शिक्षा के समर्थक थे। कह रहा है इस संबंध में उसने किसके साथ सहयोग किया था, मतलब राजा राम मोहन राय ने किसके साथ सहयोग किया था ये आपको बताना है। लॉर्ड बेंटिंक के, मैकाले के, लॉर्ड हेस्टिंग्स के या फिर क्लाइव के। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका कौन सा रहने वाला है, फटाफट आपको आंसर देना है। देखो बात करते हैं हिंदी को ना मानकर अंग्रेजी भाषा को मान्यता दी, वो तो दी मैकाले ने, मगर यहाँ पे कह रहा है राजा राम मोहन राय की सहायता किसने की, तो वो कौन हो जाते हैं, तो वह कौन हो जाते हैं? लॉर्ड बेंटिंक। ऑप्शन नंबर का यहाँ पर बिल्कुल राइट रहने वाला है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। भाषा को किसने वरीयता दी? मैकाले ने, मगर राजा राम मोहन राय को अंग्रेजी शिक्षा के प्रबल समर्थक के संबंध में सहयोग किसने दिया? लॉर्ड बेंटिंक ने। ठीक है, दोनों में कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। आगे देखते हैं वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट कब पारित किया गया था, ये आपको बताना है। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट कब पारित किया गया था ये आपको बताना है। अठारह सौ अठहत्तर में, अठारह सौ उनासी में, अठारह सौ अस्सी में या फिर अठारह सौ सतहत्तर में। तो राइट आंसर आपका कौन सा रहने वाला है ये आपको बताना है।
तो बिल्कुल जिन लोगों का आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर का अठारह सौ अठहत्तर में, बिल्कुल राइट आंसर आपका रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी ये आपको बताना है। स्वामी दयानंद सरस्वती ने, स्वामी विवेकानंद ने, राजा राममोहन राय ने, या फिर हो जाता है श्रीमती एनी बेसेंट ने। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो जिन लोगों का आंसर आ चुका है स्वामी विवेकानंद ने, बिल्कुल राइट आंसर आपका रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, भारतीय राष्ट्र या फिर पुनर्जागरण का जनक किसे कहा जाता है? भारतीय राष्ट्रीय पुनर्जागरण का जनक किसे कहते हैं? विवेकानंद को, या फिर हो जाता है राजा राममोहन राय को, दयानंद सरस्वती को, है ना, सॉरी स्वामी दयानंद को, या फिर रामकृष्ण परमहंस को। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर खा, राजा राममोहन राय को पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है। आगे आते हैं, यहाँ कह रहा है ब्रह्म समाज की स्थापना कब और किसने की थी ये आपको बताना है। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? दयानंद सरस्वती ने की थी। अब यहाँ पर कह रहा है ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी ये आपको बताना है। 1828 में राजा राममोहन राय ने, अठारह सौ उनतीस में स्वामी विवेकानंद ने, या फिर अठारह सौ सात में महादेव गोस्वामी ने, रानाडे ने, या फिर हो जाता है अठारह सौ बीस में ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने। तो राइट आंसर आपका कौन सा रहने वाला है? बिल्कुल ब्रह्म समाज की स्थापना की थी अठारह सौ अट्ठाईस में राजा राम मोहन राय ने। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर कह रहा है सती प्रथा का अंत किसके शासनकाल में हुआ था? सती प्रथा का अंत किसके शासनकाल में हुआ था ये आपको बताना है। राजा राम मोहन राय ने इसमें बहुत भूमिका निभाई थी सती प्रथा में। यहाँ कह रहा है सती प्रथा का अंत किसके शासनकाल में हुआ था? Lord Cornwallis, Lord Dalhousie, Lord William Bentinck, या फिर हो जाता है लॉर्ड लिटन। तो राइट आंसर आपका कौन सा रहने वाला है? बिल्कुल लॉर्ड विलियम बेंटिंक। और किसके? राजा राम मोहन राय के सहयोग भी इन्हीं ने दिया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कुछ इस प्रकार से हो जाता है। क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। कह रहे सती प्रथा को एक कानूनी अपराध कब घोषित किया गया? सती प्रथा को कानूनी अपराध जो था वो कब घोषित किया गया था? बहुत ही important question, अठारह सौ तीस में, अठारह सौ उनतीस में, अठारह सौ तैंतीस में, अठारह सौ छत्तीस में। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर आपका रहने वाला है? तो सती प्रथा का को एक कानूनी अपराध कब घोषित किया गया था? अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को कानूनी अपराध घोषित किया गया था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर खा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर कह रहा है तुम्हारा शालबाई की संधि, सालबाई की संधि कब हुई थी? सत्रह सौ मई सत्रह सौ बयासी, मई जून सत्रह सौ बयासी, मई सत्रह सौ तिरासी या फिर मई सत्रह सौ चौरासी। तो राइट आंसर अपना कौन सा रहने वाला है? फटाफट आंसर दीजिएगा।
यहाँ पर राइट आंसर अपना रहने वाला है मई अठा मई सत्रह सौ बयासी ईस्वी, बिल्कुल राइट आंसर अपना हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ कह रहा है भारत में पहली बार रेलवे मार्ग कब तैयार हुआ? भारत में जो रेलवे मार्ग तैयार हुआ था वह कब हुआ था? मुंबई से थाने हुआ था, ये तो आपको पता ही है, लॉर्ड डलहौजी के द्वारा, ठीक है। कब हुआ था ये आपको बताना है, अठारह सौ तिरपन में, अठारह सौ चौवन में, अठारह सौ पचपन में, अठारह सौ छप्पन में। तो राइट आंसर अपना हो जाएगा अठारह सौ तिरपन में डलहौजी के द्वारा मुंबई से थाने तक यह चलाई गई थी, राइट। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, वेलेजली कब गवर्नर जनरल बना? जो वेलेजली था वह कब गवर्नर जनरल बना था, उसकी डेट आपको बताना है, कौन सी बिल्कुल राइट हो जाएगी। यहाँ पर हो जाएगा सत्रह सौ पचानवे, सत्रह सौ छियानवे, सत्रह सौ सत्तानवे, सत्रह सौ अट्ठानवे। तो कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है? कौन है? वेलेजली है भाई, वेलेजली है, है ना। तो वेलेजली मतलब जलेबी है ना, जलेबी। तो जलेबी क्या हो जाएगा, यहाँ पर आठ है तो आठ कहाँ पर छुपा हुआ है, ये है सत्रह सौ अट्ठानवे आपका बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है घा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ कह रहा है अठारह सौ सत्तावन का विरोध कब प्रारंभ हुआ था? जो अठारह सौ सत्तावन का जो विरोध हुआ था वह कब प्रारंभ हुआ था ये आपको बताना है। नौ मई को, दस मई को, या फिर हो जाता है ग्यारह मई को, या फिर बीस मई को। राइट आंसर आपका कौन सा रहने वाला है भाई? दस मई अठारह सौ सत्तावन को विद्रोह स्टार्ट हुआ था। कहाँ से हुआ था भाई? उत्तर प्रदेश के, उत्तर प्रदेश के कहाँ से? मेरठ से प्रारंभ हुआ था। कहाँ से? उत्तर प्रदेश के मेरठ से प्रारंभ हुआ था। आगे बढ़ते हैं चौबीस, यहाँ पर कह रहा है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय गवर्नर जनरल कौन था? अठारह सौ सत्तावन के समय जो गवर्नर जनरल था के विद्रोह के समय गवर्नर जनरल कौन था ये आपको बताना है। Lord Canning, Lord Hastings, Lord Bentinck, Lord Clive. यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट होगा? अठारह सौ सत्तावन मतलब मई अठारह सौ सत्तावन है ना, दस मई अठारह सौ सत्तावन को जो विद्रोह हुआ था मेरठ में, मेरठ से प्रारंभ हुआ था उत्तर प्रदेश के, ठीक है। तो वह उस समय गवर्नर जनरल जो था वह कौन हो जाता है? Lord Canning, sorry Lord Canning था, ऑप्शन नंबर का हो जाएगा, ठीक है, लॉर्ड कैनिंग। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 25 क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है 25 क्वेश्चन अपना हो जाता है, ठीक है, कहाँ गया ऊपर वाला भाई, 25 क्वेश्चन आता है। यह कह रहा है कॉर्नवालिस कोड के द्वारा पहली बार नियमों की प्राथमिकता की घोषणा की थी, अब बताना है कब की थी, ठीक है। कॉर्नवालिस कोड के द्वारा पहली बार नियमों की प्राथमिकता की घोषणा की थी, कब की थी ये आपको बताना है। पहला दे रखा है सत्रह सौ तिरानवे में, सत्रह सौ चौरानवे में, सत्रह सौ पचानवे में, सत्रह सौ छियानवे में। तो राइट आंसर आपका कौन सा रहने वाला है ये आपको बताना है। कॉर्नवालिस कोड की पहली बार नियमों की प्राथमिकता की घोषणा की थी सत्रह सौ तिरानवे में, राइट आंसर ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर भारत में अवध को ब्रिटिश साम्राज्य के लिए डलहौजी ने किस तरह मिलाया था ये आपको बताना है। जो अवध साम्राज्य था को ब्रिटिश में मिलाया था वह किसके अनुसार मिलाया था, डलहौजी के द्वारा भी आपको बताना है। तो यहाँ पर दे रखा है सहायक संधि की नीति द्वारा, या फिर राज्य के कुशासन के कारण, या व्यवगत के कारण, व्यवगत के सिद्धांत के कारण, या फिर एक युद्ध द्वारा। तो यहाँ पर हो जाता है भारत में अवध को ब्रिटिश साम्राज्य के लिए डलहौजी ने मिलाया था राज्य के कुशासन के द्वारा। किसके? राज्य के कुशासन के द्वारा मिलाया था। आगे बढ़ते हैं 27, यहाँ दे रखा है तुम्हारा पिट्स इंडिया एक्ट किस वर्ष में पारित हुआ था? जो पिट्स इंडिया एक्ट था वह किस वर्ष में पारित हुआ था, ये आपको बताना है, कौन सा बिल्कुल राइट होगा। पहला दे रखा है सत्रह सौ इक्यासी, सत्रह सौ बयासी, सत्रह सौ चौरासी, सत्रह सौ छियासी। तो पिट्स इंडिया एक्ट क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा सत्रह सौ चौरासी में पारित हुआ था। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है प्रथम कर्नाटक युद्ध कब समाप्त हुआ था? जो प्रथम कर्नाटक युद्ध था वह कब समाप्त हुआ था? सत्रह सौ अड़तालीस, सत्रह सौ छियालीस, सत्रह सौ नब्बे, सत्रह सौ निन्यानवे। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है? प्रथम कर्नाटक युद्ध की बात यहाँ पर हो रही है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर का हो जाएगा सत्रह सौ अड़तालीस में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नवाब सिराजुद्दौला ने कलकत्ता को जीत कर उसका क्या नाम रखा? नवाब सिराजुद्दौला ने कलकत्ता को जीतकर उसका क्या नाम रखा था, ये आपको बताना है, बहुत ही important question. अलीनगर या फिर काशिम बाजार, मैसूर या फिर होता है प्लासी। किसने रखा था? ध्यान रखना, नवाब सिराजुद्दौला ने। किसका नाम रखा था? कलकत्ता को जीत कर उसका नाम चेंज कर दिया था, वह क्या कर दिया था ये आपको बताना है। तो उन्होंने कलकत्ता का नाम रखा था क्या? अलीनगर। ऑप्शन नंबर का यहाँ पर बिल्कुल राइट रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, प्रथम मैसूर युद्ध के बाद अंग्रेज और हैदर अली के मध्य कौन सी संधि हुई, ये आपको बताना है। पहला क्या रखा है? देवगांव की संधि, मैसूर की संधि, अर्जुन गांव की संधि या फिर मद्रास की संधि। राइट आंसर अपना कौन सा रहने वाला है ये आपको बताना है। मैसूर युद्ध के बाद जो हुई थी तो वह कौन सी होगी भाई? मैसूर की संधि होगी। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बिल्कुल बी, बिल्कुल मतलब खा बिल्कुल राइट रहने वाला है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है क्लाइव द्वारा गवर्नर जनरल बनकर कब आया? जो लॉर्ड क्लाइव था वह दोबारा, सॉरी दोबारा की यहाँ पर बात हो रही है, यहाँ पर ध्यान से देखना, लॉर्ड क्लाइव दोबारा गवर्नर जनरल बनकर कब आया था यह आपसे पूछ रखा है, कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है, ठीक है। जब इसकी थ्योरी पढ़ेंगे तो बहुत ही आराम से पढ़ेंगे और बहुत ही अच्छे प्रकार से पढ़ने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि जो लोग हैं एमसीक्यू वाले उनके लिए एमसीक्यू बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो भाई टेलीग्राम नीचे लिंक दे रखा है, वहां पर जाके आप PDF डाउनलोड कर सकते हैं, नोट्स भी डाउनलोड कर सकते हैं, बहुत ही अच्छे प्रकार के नोट्स हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे, ठीक है। यहीं से आपके क्वेश्चन आने वाले हैं आपके एग्जाम में, ना मानो तो एग्जाम के बाद में हम आपको दिखाएंगे बिल्कुल, ठीक है, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ। थर्टी वन की बात करते हैं, क्लाइव दोबारा गवर्नर जनरल बनकर कब आया था ये आपको बताना है, कौन सा बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो यहाँ पर हो जाएगा भाई सत्रह सौ पैंसठ में। कब आया था? सत्रह सौ पैंसठ में लॉर्ड क्लाइव दोबारा गवर्नर जनरल बनकर आया था। आगे बढ़ते हैं थर्टी टू, यहाँ कह रहा है तुम्हारा बंगाल के नवाबों की राजधानी क्या थी?
बंगाल, मुंगेर या फिर हो जाता है मुर्शिदाबाद, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो बंगाल के नवाबों की राजधानी क्या थी ये आपको बताना है, कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है। तो जो बंगाल के जो नवाब थे उनकी जो राजधानी थी वह हो जाती है मुर्शिदाबाद। ऑप्शन नंबर गा बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला। आगे बढ़ते हैं थर्टी थ्री कह रहा है मीर कासिम ने मुर्शिदाबाद की जगह कहाँ राजधानी बनाई थी भाई? यहाँ पर बंगाल के नवाबों ने तो बना दी मुर्शिदाबाद, मगर आगे कह रहा है मीर कासिम जब आया, ठीक है, मीर कासिम क्या लेके भागा था आपको पता ही है ना, यहाँ पर कोहिनूर कोई बात हो रही है। मीर कासिम ने मुर्शिदाबाद की, सॉरी ये कुछ और है, और मीर कासिम है, सॉरी, कह रहा है मीर कासिम ने मुर्शिदाबाद की जगह है कहाँ राजधानी बनाई थी ये आपको बताना है। बिल्कुल कहाँ बनाई थी? पटना में, कलकत्ता में, मुंगेर में, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ध्यान रखना जब कभी मुर्शिदाबाद दे दे, यहां से राजधानी ट्रांसफर करने की बात करें तो कहाँ हो जाएगी? मुंगेर। मां से ही नाम याद रखना, मुंगेर हो जाएगा। मीर कासिम मां छुपा हुआ है, मुर्शिदाबाद में मां छुपा हुआ है, मुंगेर में भी मां छुपा हुआ है, तीनों में मां छुपा हुआ है, ठीक है। अगर ट्रिक के अनुसार याद करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप लिख दीजिएगा, एक एक क्वेश्चन की आपको ट्रिक देखने को मिलेगी, बहुत ही आराम से याद करोगे एग्जाम में, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट टिक करके आना है और एक भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी फोर कह रहा है अंग्रेज सरकार और पूना दरबार के बीच कौन सी संधि हुई थी? अंग्रेज सरकार और पूना दरबार के बीच कौन सी संधि हुई थी? पुरंदर की संधि, देवगांव की संधि, अर्जुन गांव की संधि, कोई नहीं। कौन सा राइट होगा यहाँ पर? बिल्कुल फटाफट आंसर दीजिए कौन सा राइट होगा। अंग्रेज और पूना दरबार। तो यहाँ पर देखो कह रहा है पूना दरबार, यहाँ पर क्या बात आ रही है? दरबार की बात हो रही है, कोई बहुत बड़ा दरबार है, तो आप क्या कहोगे भाई दरबार के अंदर आ जा, क्या आ जा भाई दरबार के अंदर आ जा। तो यहाँ पर पूरा अंदर भाई, पूरा अंदर आ जा। राइट आंसर कौन सा का? ऑप्शन नंबर का। इस प्रकार से याद करने की भी ट्रिक आपको मैं देता रहूंगा। अंग्रेज सरकार और पूना दरबार के बीच कौन सी संधि हुई थी? पुरंदर की संधि हुई थी। इस प्रकार से अगर ट्रिक आपको चाहिए तो बिल्कुल कमेंट बॉक्स में लिखना, इसकी दोबारा वीडियो में आपको ट्रिक की बनाकर दूंगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं थर्टी फाइव कह रहा है यहाँ पर पूना दरबार और अंग्रेजों में सत्रह मई सत्रह सौ बहत्तर को कौन सी संधि हुई थी? यहाँ पर देखो दोबारा आ रहा है पूना दरबार और अंग्रेजों में सत्रह मई सत्रह सौ बहत्तर को कौन सी संधि हुई थी, ये आपको बताना है कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है। अर्जुन गांव की संधि, देवगांव की संधि, सालबाई की संधि या फिर मद्रास की संधि, कौन सा बिल्कुल राइट होगा, ठीक है। पूना दरबार, अब यहाँ पर क्या हुआ था? यहाँ पर अंग्रेज और पूना दरबार के बीच कौन सी होगी? पुरंदर की संधि हो गई। वहां पर क्या नहीं दे रखा था? सालबाई की संधि नहीं दे रखी थी, ठीक है। अगर दोनों दे रखी होती दोनों में से एक हो जाता। यहाँ पर दे रखा है सत्रह मई सत्रह सौ बहत्तर को कौन सी संधि हुई थी, तो ये बिल्कुल याद रखना है सात और दो, ठीक है, कितने हो गए भाई?
सात और दो, यहाँ पर सात है, यहाँ पर भी सात है, तो सात में भी सा छुपा हुआ है और इसमें भी सा छुपा हुआ है और यहाँ पर भी आपको सा ही देखने को मिलेगा, ठीक है। सत्रह से सा से स्टार्ट हुआ, बहत्तर में सा देखने को मिला है, ठीक है, और यहाँ पर भी आपको सा देखने को मिलेगा। तो इस प्रकार से थोड़ा सा क्या हो जाएगा, डिफरेंस हम यहाँ से निकाल सकते हैं, ठीक है, और याद रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर थर्टी सिक्स में कह रहा है तुम्हारा अठारह सौ तिरपन में डलहौजी ने रेलवे लाइन डाली, वह रेलवे लाइन कौन सी थी ये आपको बताना है, कहाँ से कहाँ थी भाई। अठारह सौ तिरपन वाली थी डलहौजी के द्वारा, है ना, तो कहाँ से चलाई गई थी, मुंबई से चलाई गई थी, और कहाँ तक चलाई गई थी, थाने तक चलाई गई थी। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का ही दे रखा है। आगे बढ़ते हैं, राजा राम मोहन राय ने अखबार निकाले, कौन से अखबार निकाले थे ये आपको बताना है, ठीक है। बामबोधनी, तत्व कौमुदी, या फिर संजीवनी, या फिर होता है संवाद कौमुदी। तो राजा राम मोहन राय की यहाँ पर बात हो रही है, बहुत ही ध्यान से रखना, ठीक है। तो राजा राम मोहन राय सती प्रथा के विरोधी थे, आपको पता ही है, ठीक है, और लॉर्ड विलियम बेंटिंक के द्वारा। राजा राम मोहन राय ने अखबार निकाले थे, कौन से निकाले थे, संवाद कौमुदी निकाले थे। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर घा। बहुत ही important question है, बार बार एग्जाम में रिपीट। आगे बढ़ते हैं, थर्टी एट कह रहा है निम्न में से कौन अवध का अंतिम नवाब था। तो अवध का अंतिम नवाब कौन था वो आपको बताना है। शादत अली, नासिर नसीरुद्दौल, या फिर हो जाता है नसीरुद्दीन, वाजिद अली शाह। तो राइट आंसर आपका कौन सा रहने वाला है, बहुत important question है। अवध का, अवध का, इसका अवध का कौन अंतिम नवाब है ना, अंतिम नवाब कौन था, वाजिद अली शाह था। बहुत ही important question, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, थर्टी नाइन कह रहा है मीर कासिम बंगाल का नवाब बना। मीर कासिम जो था वो बंगाल का नवाब कब बना था ये आपको बताना है। दे रखा है सत्रह सौ पैंसठ, सत्रह सौ चौसठ, सत्रह सौ, सॉरी कहाँ दे रखा है, सत्रह सौ अठारह, सत्रह सौ सत्तावन, सत्रह सौ साठ या फिर सत्रह सौ बीस, कौन सा राइट होगा? मीर कासिम की वहां पर बात हो रही है, ठीक है। तो मीर कासिम बंगाल का जो नवाब बना था वो सत्रह सौ साठ में बना था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर क्लाइव ने सिराजुद्दौला से कब संधि की थी ये आपको बताना है। क्लाइव ने सिराजुद्दौला प्लासी का युद्ध, वही बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है, कब संधि की थी ये आपको यहाँ पर बताना है। तो कौन सा बिल्कुल राइट आंसर आपका रहने वाला है, ठीक है। कब आ, क्लाइव ने सिराजुद्दौला से कब संधि की थी ये आपको बताना है। सत्रह सौ पैंसठ, सत्रह सौ सैंसठ, सत्रह सौ सत्तर या फिर सत्रह सौ आपका हो जाता है पचहत्तर, कौन सा बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है, ठीक है। तो राइट आंसर कौन सा जाएगा, सत्रह सौ पैंसठ हो जाएगा, ठीक है। क्लाइव ने सिराजुद्दौला से कब संधि की थी, सत्रह सौ पैंसठ में संधि की थी। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है बंगाल में क्लाइव के द्वैध शासन की क्या अवधि है। बंगाल में क्लाइव के द्वैध शासन की क्या अवधि है ये आपको बताना है।
द्वैध द्वैध शासन की, मतलब दूसरे शासन की कौन सी अवधि है आपको बताना है। सत्रह सौ सत्तावन, सत्रह सौ सत्तावन, सत्रह सौ बासठ, सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ बहत्तर, सत्रह सौ सत्तर से सत्रह सौ पचहत्तर, सत्रह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ पैंसठ। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर आपका रहने वाला है? फटाफट भी इसका आंसर दीजिएगा। बिल्कुल, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर खा, सत्रह सौ सड़सठ से लेकर सत्रह सौ बहत्तर। बहुत ही important question है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर टीपू टीपू और अंग्रेजों में मंगलौर की संधि कब हुई थी? टीपू और अंग्रेजों में मंगलौर की संधि कब हुई थी ये आपको बताना है। सत्रह सौ तिरासी, सत्रह सौ चौरासी, सत्रह सौ पिचासी, सत्रह सौ छियासी। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर आपका रहने वाला है? राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? मंगलौर की संधि हुई थी सत्रह सौ चौरासी में। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर कह रहा है तुम्हारा हैदर के मैसूर राज्य में कितने प्रांत थे? जो हैदर के मैसूर राज्य था उसमें कितने प्रांत थे ये आपको बताना है। दो, तीन, चार, पांच। बिल्कुल, तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर का, दो प्रांत थे हैदर के मैसूर राज्य में। आगे बढ़ते हैं, अब यूनिट यहाँ पर सेकंड स्टार्ट अपनी हो जाती है, ठीक है। यूनिट कौन सी स्टार्ट हो जाती है भाई? सेकंड स्टार्ट हो जाती है अपनी यूनिट। थोड़ा सा इधर करते हैं, बिल्कुल बीच बीच में, बिल्कुल सही है। आप देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन को, यूनिट सेकंड का क्वेश्चन नंबर वन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किसने प्रथम स्वाधीनता संग्राम कहा था? बहुत ही important question भाई, ठीक है। यहाँ पर कह रहा है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किसने प्रथम स्वाधीनता संग्राम कहा था? दुर्गा प्रसाद ने, वीर सावरकर ने, लाला लाजपत राय ने या सर जॉन लॉरेंस ने? तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा? अठारह सौ सत्तावन का दस मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ से जो युद्ध प्रारंभ हुआ था, ठीक है, तो कह रहा है यहाँ पर विद्रोह प्रारंभ हुआ था, उसके प्रथम स्वाधीनता संग्राम कहा था, वह कहा था वीर सावरकर ने। किसने कहा था भाई? वीर सावरकर ने कहा था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर खा, जिसमें झांसी की रानी सभी ने इसमें भाग लिया था। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर लोक सेवा में भर्ती के लिए प्रतियोगिता का सिद्धांत सर्वप्रथम लागू किया गया। लोक सेवा में भर्ती के लिए प्रतियोगिता का सिद्धांत सर्वप्रथम किसने कब लागू किया गया था ये आपको बताना है, ठीक है। अठारह सौ उनतालीस में, अठारह सौ सैंतीस में, अठारह सौ तैंतीस में, अठारह सौ पैंतीस में। राइट आंसर अपना कौन सा रहने वाला है? तो राइट आंसर अपना हो जाएगा ऑप्शन नंबर गा, अठारह सौ तैंतीस में क्या हुआ था? प्रतियोगिता का सिद्धांत सर्वप्रथम लागू किया गया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या रहा है? क्वेश्चन नंबर थर्ड, प्रथम मराठा युद्ध प्रारंभ हुआ था, सॉरी समाप्त हुआ था। प्रथम मराठा युद्ध युद्ध जो हुआ था वह समाप्त हुआ था, किससे हुआ था? सूरत की संधि द्वारा, पुरंदर की संधि द्वारा, या फिर बड़गांव के समझौते द्वारा, या फिर सालबाई की संधि के द्वारा। तो कौन सा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ये आपको बताना है। तो प्रथम मराठा युद्ध जो हुआ था वह समाप्त हुआ था पुरंदर की संधि के द्वारा। किसके? पुरंदर की, सॉरी पुरंदर की संधि नहीं हुई थी।
मैं भी गलत बता रहा हूँ, प्रथम मराठा युद्ध, सॉरी यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर घा। क्या हो जाएगा? सालबाई की संधि के द्वारा हुआ था। प्रथम मराठा युद्ध समाप्त हुआ था किसके द्वारा? सालबाई की संधि के द्वारा हुआ था। यह नहीं होगा, यह हो जाएगा राइट आंसर ऑप्शन नंबर घा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भोपाल विद्रोह का प्रारंभिक कारण था, जो भोपाल गैस त्रासदी हुई थी उसमें क्या हुआ था? मिथाइल आइसोसाइनाइड क्या हुआ था? विस्फोट हो गया, ऐसा हजारों लोग आ, की डेथ हो गई थी। कह रहा है यहाँ पर भोपाल विद्रोह का प्रारंभिक कारण था, क्या था ये आपको बताना है। ठीक है, ये अलग होगा, ये भोपाल गैस त्रासदी वो अलग होगी। ठीक है, यहाँ पर विद्रोह की बात हो रही है, तो भोपाल विद्रोह का कारण, भोपाल विद्रोह का प्रारंभिक कारण क्या था? धार्मिक, आर्थिक, सामाजिक या फिर सांस्कृतिक। तो कौन सा हो जाएगा भाई? आर्थिक हो जाएगा। भोपाल विद्रोह का प्रारंभिक कारण क्या था? आर्थिक, ठीक है, गतिविधियां होंगी। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर ये कह रहा है बंगाल का विभाजन किस वर्ष में हुआ था? लॉर्ड कॉर्नवालिस, है ना। बंगाल का विभाजन किस वर्ष हुआ था ये आपको बताना है। 1904, 1902, 1905, 1906। तो बंगाल विभाजन जो हुआ था वो कब हुआ था? 1905 में हुआ था। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर कह रहा है पृथक निर्वाचन क्षेत्र की व्यवस्था लागू हुई। प्रथम निर्वाचक निर्वाचन की बात हो रही है, क्षेत्र की व्यवस्था लागू कब हुई थी ये आपको बताना, मतलब चुनाव की यहाँ पर बात हो रही है। 1919, 1927, 1909 या फिर 1935, कौन सा बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है? तो पृथक निर्वाचक क्षेत्र की जो शुरुआत हुई थी वो हुई थी अपने 1909 में। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर घ। और जिन लोगों को इसकी PDF डाउनलोड करना है, नोट्स डाउनलोड करना है, एमसीक्यू क्वेश्चन की PDF डाउनलोड या फिर नोट्स डाउनलोड करना है तो भाई डिस्क्रिप्शन में दे रखा है टेलीग्राम का लिंक, वहां पर जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 9। Paper Hacker को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि यहीं पर आपको सारी चीजें मिलने वाली हैं। आगे बढ़ते हैं, क्रिप्स मिशन भारत आया। क्रिप्स मिशन भारत कब आया था? 1945 में, 1940 में, 1942 में, 1946 में। राइट आंसर आपका कौन सा रहने वाला है? जो क्रिप्स मिशन भारत आया था वह कब आया था? 1942 में आया था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर गा। आगे बढ़ते हैं, काकोरी कांड कब घटित हुआ था? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, है ना, काकोरी कांड। काकोरी कांड कब घटित हुआ था? 1931, 1927, 1925, 1923। काकोरी कांड जब घटित हुआ था वो हुआ था 1927 में। राइट आंसर ऑप्शन नंबर खा। आगे बढ़ते हैं, पूर्ण स्वराज दिवस कब मनाया गया? पूर्ण स्वराज दिवस कब मनाया गया था यह आपको बताना है, कौन सा बिल्कुल राइट होगा। पूर्ण स्वराज दिवस 15 अगस्त 1947, 26 नवंबर 1930 या फिर 31 दिसंबर 1930 या फिर 26 जनवरी 1930। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? 26 नवंबर 1930 हो जाएगा। आंसर हो जाएगा खा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पर कह रहा है गोद अपहरण का सिद्धांत किस राज्य में सबसे पहले अपनाया गया? कह रहा है गोद अपहरण का सिद्धांत किस राज्य में सबसे पहले अपनाया गया था? गोद अपहरण का सिद्धांत कहाँ हो जाएगा तुम्हारा? जैतपुर, संबलपुर, नागपुर, सतारापुर। यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है?
देखो गोद अपहरण का स्थापना था सतारा में। इस प्रकार से याद कर सकते हैं कि तारा, तारा क्या है, एक आत्मा है, और यहाँ पर किसी को गोद लेने की बात हो रही है, तो इस प्रकार से याद रहेगा आपको कि तारा कोई चीज है, आत्मा है ना, तारे को कहते हैं भाई आत्माएं हैं ये। उसी प्रकार से गोद लेना किसी बच्चे को, है ना, तो आप बच्चे में क्या होती है, आत्मा ही होती है, तो बिल्कुल याद रहेगा ऑप्शन नंबर घा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रसिद्ध कृष्ण डेल्टा योजना का निर्माण किसके समय किया गया? प्रसिद्ध कृष्ण डेल्टा योजना का निर्माण, ध्यान रखना, कृष्ण डेल्टा योजना का निर्माण किसके समय किया गया था? डलहौज, सॉरी, डलहौजी के द्वारा, बेंटिंक के द्वारा, या फिर ऑकलैंड के द्वारा, या फिर हो जाता है अलेक्जेंडर के द्वारा। तो यहाँ पर राइट आंसर कौन सा रहने वाला है ये आपको यहाँ पर बताना है। प्रसिद्ध कृष्ण डेल्टा योजना की जो शुरुआत हुई थी वो किसके समय में हुई थी? तो डलहौजी के समय में हुई थी, है ना। डेल्टा कोई बहुत बड़ा डेल्टा कहते हैं, इस प्रकार से क्या होता है अभी डेल्टा बना होता है, और इधर पानी, इधर पानी, इधर पानी, इधर पानी, सब तरफ तो क्या होता है पानी होता है। बीच में तिकोना कोई जगह होती है उसे हम क्या कहते हैं, डेल्टा कहते हैं, जो नदियों के द्वारा बन जाता है, ठीक है। नदियों के द्वारा कोई भी तिकोनी चीज बन जाती है तो उसे हम क्या कहते हैं, सॉरी इधर से नदियाँ निकलती हैं, इधर से नदियाँ, इधर से, तो यहाँ पर तिकोनी चीज बन जाती है तो इसे हम क्या कहते हैं, डेल्टा कहते हैं, ठीक। ये होता है ना, यही होता है ना डेल्टा, हाँ यही होता होगा। तो प्रसिद्ध कृष्ण डेल्टा योजना का निर्माण किसके समय हुआ था? तो यहाँ पर भी खाई, यहाँ पर भी खाई, यहाँ पर भी खाई, खाई मतलब हौज, तो हौज कहाँ छुपा हुआ है, डलहौजी में। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर का। इस प्रकार से ट्रिक के अनुसार याद आपको रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, रेलवे लाइन किस गवर्नर जनरल के समय बिछाई गई? जो रेलवे लाइन थी वो किस गवर्नर जनरल के समय बिछाई गई थी? फिर वही रिपीटेड क्वेश्चन, ठीक है। तो कब हुई थी भाई? अठारह सौ तिरपन में डलहौजी के द्वारा मुंबई से थाने तक बिछाई गई थी। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, सितंबर सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी को वॉरेन हेस्टिंग और सिराजुद्दौला के मध्य कौन सी संधि हुई थी, ये आपको बताना है। सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में वॉरेन हेस्टिंग और सिराजुद्दौला के बीच एक संधि हुई थी, मैं आपको बताना है। बन, बरसान, बनारस की संधि, अवध की संधि, पंजाब की संधि, उपयुक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर आपका कौन सा रहने वाला है ये आपको बताना है। बन, वॉरेन हेस्टिंग तथा सिराजुद्दौला के बीच जो संधि हुई थी वह कौन सी संधि हुई थी? तो वह हुई थी अपनी कौन सी, बनारस की संधि हुई थी। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन यहाँ पे कह रहा है हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब पारित हुआ था? हिंदू विधवा पुनर्विवाह जो अधिनियम हुआ था वह कब पारित हुआ था, ये आपको बताना है। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर आपका रहने वाला है, बिल्कुल कौन सा बिल्कुल राइट आंसर आपका रहने वाला है? अठारह सौ बावन, अठारह सौ पचपन, अठारह सौ चौवन या फिर अठारह सौ छप्पन। तो हिंदू विधवा पुनर्विवाह जो अधिनियम लागू हुआ था वह हुआ था अठारह सौ छप्पन में। क्या हुआ था? अठारह सौ छप्पन में हुआ था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का मुख्य नेता कौन था, ये आपको बताना है।
अब मुख्य नेता की यहाँ पर बात हो गई है भाई, है ना। अठारह सौ सत्तावन कब, दस मई, दस मई अठारह सौ सत्तावन को जो विद्रोह हुआ था, ठीक है, कहाँ से, मेरठ से प्रारंभ हुआ था कह रहा है, उसका मुख्य नेता कौन था? महात्मा गांधी, सरदार पटेल, जवाहरलाल नेहरू, नाना साहेब। तो यहाँ पर बताना है कौन सा बिल्कुल राइट हो जाएगा। बहुत ही important question आपका हो जाता है भाई। मुख्य नेता हो जाता है नाना साहेब। कौन हो जाता है? नाना साहेब हो जाता है, नाना साहेब तात्या टोपे है ना, तो नाना साहेब यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर। आगे बढ़ते हैं, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के कौन संबंधित है? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से कौन संबंधित है, ये आपको बताना है। सुभाष चंद्र बोस, मंगल पांडे, सरदार पटेल, महात्मा गांधी। राइट आंसर कौन सा रहने वाला है ये आपको बताना है। सुभाष चंद्र बोस ये नहीं थे, मंगल पांडे, सरदार पटेल भी नहीं थे, महात्मा गांधी भी नहीं थे। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर खा हो जाएगा, मंगल पांडे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय कौन संबंधित थे? मंगल पांडे उस समय थे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पर हमारी जो यूनिट सेकंड होती है और यूनिट फर्स्ट होती है, दोनों की दोनों खत्म हो जाती हैं। तो friends next video part second में, क्या पार्ट सेकंड में हम आपको मिलेंगे, उसमें आपको थर्ड यूनिट देखने को मिलेगी और फोर यूनिट देखने को मिलेगी। लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। पीडीएफ, क्या पीडीएफ तथा नोट्स अगर आपको डाउनलोड करना है तो आपको कहाँ डाउनलोड करना पड़ेगा भाई? टेलीग्राम पर जाना पड़ेगा, ठीक है। क्या टेलीग्राम पर जाना पड़ेगा और वहां पर जाके आप इसकी पीडीएफ की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं और अच्छी प्रकार से पढ़ सकते हैं। आपको दो से तीन बुकों के यहाँ पर नोट्स दिए जा रहे हैं जो कि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे आपके एग्जाम के लिए। एक भी क्वेश्चन यहाँ से बाहर नहीं जाने वाला है। तो फ्रेंड्स लाइक करना, शेयर करना, चैनल कर देना सब्सक्राइब। तो फ्रेंड जय हिंद, जय भारत।